अगर आप मुझसे पूछो कि किसी भी चीज को सीखने का सबसे इफिशिएंट और सबसे क्विक तरीका क्या होगा, तो मैं शायद बोलूंगा imitation. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, imitation यानी कि नकल बनाना, यानी कि कॉपी करना। तो अब ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो सकता है, और बाय the way मैं यहाँ पे कॉपी करने का मतलब वो एग्जाम में कॉपी करने वाले कॉपी की बात नहीं कर रहा, बिल्कुल नहीं, उससे आप नहीं कुछ सीखते <laughs> ऑल्दो उससे भी कुछ सीख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, हर चीज में सीखने की है, बट वो बात हम नहीं कर रहे अभी। मैं किस कॉन्टेक्स्ट में imitation की बात कर रहा हूँ, जैसे आपको थोड़ा क्लैरिफाई करूं कि ये कोई चीज मैं नई भी नहीं बता रहा, ये चीज सेंचुरी ओल्ड विजडम नॉलेज है और दुनिया में होशियार लोग, समझदार लोगों ने हमेशा इस चीज को महसूस किया है कि ये कॉपी करने से हम कितना अच्छा सीखते हैं और बेस्ट चीजों को कॉपी करना कितना अच्छा हमारे लिए होता है। दुनिया की सारी सिविलाइजेशन, ऑलमोस्ट सारी सिविलाइजेशंस में हीरोज होते हैं, मिथोलॉजीज होती हैं जिसमें हीरोज होते हैं। तो ये मिथिकल हीरोज क्यों बनाए जाते हैं? जैसे हमारे वहां इंडिया में राम है और भी लोग हैं, तो इंडिया में जैसे एक राम का मिथ ले लो, बाहर में और भी इस तरह के मिथ्स हैं और ऐसे हीरोज हैं। तो ये हीरोज के कैरेक्टर भी कहीं ना कहीं ऐसे हैं जो कॉमन लाइफ में या नॉर्मल लोगों के लिए एक तरह से मोटिवेशन का काम करें कि आप इनकी लाइफ को देखो और इनकी लाइफ को कॉपी करो अपनी लाइफ में, उनकी वैल्यूज को इम्बाइब करो, उनके जैसे रहने की कोशिश करो। तो ये तो बात हो गई चलो कल्चरल एस्पेक्ट की, बट कहीं ना कहीं ये भी तो आपको होना चाहिए कि ये बात केवल और केवल हिस्ट्री से तो हम नहीं सीख सकते। मतलब मानना भी नहीं चाहिए कि ऐसा किसी ने बोल दिया हाँ कि भाई नकल मार के हम बेटर हो सकते हैं या किसी को सीख के बेटर हो सकते हैं। क्या एक कोई कोई सॉलिड रीजन है क्या इसके पीछे मानने का? तो मैं थोड़ा सा आपको एक और रीजन देना चाहूंगा जो इंट्यूटिव लेवल पे मे बी रिजाउंड करे कि क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं कि नकल करना बड़ा इफिशियंट तरीका हो सकता है किसी भी चीज को जल्दी से सीखने का। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि आपने अपनी लाइफ में आ, किस फेज में सबसे जल्दी जल्दी और सबसे इफिशिएंट तरीके से चीजें सीखी होंगी, तो थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो मेरे ख्याल से सही आंसर पे आ जाओगे सब लोग। आ, सबके लिए ऑलमोस्ट ये टाइम जो होता है ना वो बिल्कुल बचपन का होता है। एक्चुअली सोच के देखो कितनी डिफिकल्टी, जब आप पैदा हुए हो, छोटे से बच्चे हो, थोड़ा थोड़े महीने के हुए, छह महीने, एक साल, दो साल में भी आपको लैंग्वेज नहीं आती, आपको किसी भी चीज का कोई आइडिया नहीं है, दुनिया की किसी चीज का कोई आइडिया नहीं है। और आज की डेट में आप देखो, आप बड़े हो गए हो, आपको मे बी सेकेंड लैंग्वेज या थर्ड लैंग्वेज कहीं सीखने को है तो कितना मुश्किल होता है, जबकि आपको दो लैंग्वेजेस पता है, एक बेसिक सिंटेक्स पता है, ग्रामर पता है, अक्रॉस द लैंग्वेजेस हो ऑलमोस्ट सिमिलर सी चीजें होती हैं, मतलब कम से कम चीजों के तो कॉन्सेप्ट पता है। आपको नई लैंग्वेज में मे बी स्पेनिश सीख रहे हो, स्पेनिश में नहीं पता है कि एक ग्लास को या वाटर को क्या बोलते हैं, बट एटलीस्ट उसके पता है ना कि वाटर इंग्लिश में वर्ड है या हिंदी में वो पानी है और उसका मीनिंग सेम है। तो बट छोटे से बच्चे के लिए तो कुछ भी चीज पता नहीं होती उसे।
और क्या लगता है वो छोटा सा बच्चा आपसे जल्दी सीख रहा होता है या ज्यादा टाइम लगता है उसको लैंग्वेज सीखने में? आपसे कम टाइम लगता है या ज्यादा टाइम लगता है? ऑब्वियसली कम टाइम लगता है। और वो दुनिया की कितनी चीजें सीख रहा होता है, क्या उसके लिए सेफ है, क्या अनसेफ है, कहाँ पे हाथ रखना है, कहाँ पे नहीं रखना, वो सारी चीजें एक साथ ये सीख रहा होता है। और आप ये बताओ कि क्या उसके सीखने में हम उसको एमआईटी भेजते हैं या दुनिया के बेस्ट टीचर ला के दे रहे होते हैं उसके, या बेस्ट ट्यूटर होते हैं उसके? नहीं, सिंपल मम्मी पापा सबके सिखा रहे होते हैं उसको। मम्मा बोलना उसकी मम्मा सिखाती है, बोल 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 के कैसे सिखाती है आपको? पहली बार वो मम्मा या पापा कैसे बोलता है? जो इन दोनों में से उसके मम्मा पापा में से जो उसके पीछे पड़ा रहता है, मम्मा मम्मा बोलते रहता है, वो उसकी बात सुन के वो बस वो अपने आप ही वो गले से कि कौन सी चीज मैं करूंगा तो अपने आप ही ये वाली साउंड आएगी, ये अपने आप ही सीखता है वो, जस्ट बाय इमिटेटिंग हिज और हर फादर और मदर, है ना, कि जैसे ये बोल रहे मैं वैसे बोल दूंगा, जस्ट बाय सीइंग इट। तो ये बिल्कुल हमारे अंदर जेनेटिक है, हर इंसान के अंदर, इनफैक्ट इंसान के ही नहीं जानवर के अंदर भी होता है ये। तमाम सारे जानवर ऐसे होते हैं जो imitation से कुछ कुछ चीजें सीख सकते हैं, एटलीस्ट इंसान तो सीखते ही हैं और imitation से बेस्ट सीखते हैं। चलो एक ये हमारे पास आर्ग्यूमेंट आ गया कि हमने जब अपनी लाइफ का बेस्ट और सबसे जल्दी सीखा था तब imitation से ही प्योरली सीख रहे थे, तो एक ये बड़ा सॉलिड आर्ग्यूमेंट हो गया। इसके अलावा जैसे एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ, चलो क्रिकेट का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा अगर क्रिकेट फॉलो करते हो कि कुछ एक नए प्लेयर्स आए हैं जिनके कुछ पर्टिकुलर स्ट्रोक्स में भी कवर ड्राइव वो या वो देखोगे तो बिल्कुल सचिन तेंदुलकर के जैसे ही मार रहे होते हैं। और ये, ये एक के साथ नहीं है, ये कई प्लेयर्स के साथ आपको मिलेगा। मतलब विराट कोहली में भी कुछ शॉट बिल्कुल उसी के जैसे लगाता है, ठीक है। तो क्या ये बिल्कुल कोइंसिडेंस लगता है या आपको लगता है कि इन नए प्लेयर्स ने पुराने लेजेंड्स, बहुत अच्छे प्लेयर्स की शॉट्स को स्लो मोशन वीडियो देखी होगी और उनके पूरे एक एक शॉट्स को कॉपी करने की कोशिश करी होगी? बिल्कुल करी होगी, I am sure. और ये क्रिकेट में होता ही है कि आप अपने ओपोनेंट की टीम को देखते हो, खुद को देखते हो, जैसा आपको आ, मतलब कितने बॉलर्स के साथ ये उनके ओपन इंटरव्यूज में बोला है कि मैंने आ, इनका ये बॉल फेंकते थे, मतलब जो उससे सीनियर बहुत अच्छे बॉलर होंगे, और इनका एक्शन देख के मैं इंस्पायर हुआ और इनका एक्शन कॉपी करने लग गया और फिर वो भी बेटर किया, ठीक है। क्यों बेटर किया? क्योंकि जब आप किसी एकम्प्लिश्ड इंसान के एकम्प्लिश्ड टेक्निक को कॉपी करते हो और कंसिडरेबल तरीके से मतलब उसमें काफी सक्सेस अगर ले आते हो तो ऑलरेडी एक बेटर चीज को कॉपी करोगे तो बेटर ही रहेगी ना। अगर ठीक ठाक लेवल पे कॉपी कर लिया, आप कॉपी ही नहीं कर पाए तो वो अलग बात है, ठीक है ना। तो ये चीज हो गई, ठीक है। अब हम ये चीज समझ चुके हैं कि कॉपिंग वाला पार्ट क्यों बेटर है, क्यों हम imitation के थ्रू एक्चुअली बेटर लर्न कर सकते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि imitation करें तो किसका करें, है ना। मतलब कई बार जैसे मैं जिस जिस तरह का चैनल चला रहा हूँ एकलव्य, कहीं ना कहीं उसका नाम भी आप देखोगे ना तो एकलव्य के पीछे भी जो स्टोरी है वो भी वही है कि एकलव्य भी एक्चुअली दूर से ही देख देख के इमिटेट कर करके चीज़ें सीखा था, तो वो भी कहीं ना कहीं यहाँ से इंस्पायर्ड है। एकलव्य का जो स्टोरी है वो भी इसी कॉन्टेक्स्ट में सारा बुनता है। इसके अलावा आप देखो कि जैसे कॉपी करना है तो अगर हम मतलब सब्जेक्ट्स की बात करें, कोई सब्जेक्ट आप सीख रहे हो, है ना, आ, मतलब स्टडीज पे आ जाते हैं अगर, तो उसमें हम कॉपी किसका करें, तो बड़ी नेचुरल सी चीज है, कॉपी तो उसका ही करेंगे ना जो बेटर करता हो। तो क्या हमसे जो बेटर करता हो उसका कॉपी कर लें? मतलब हमारी क्लास में मेरे क्लास सौ में से मे बी तीस नंबर आ रहे हैं या चालीस नंबर आ रहे हैं, एक बच्चे के साठ नंबर आ रहे हैं या सत्तर नंबर आ रहे हैं, तो मैं तीस वाला क्या साठ वाले की कॉपी कर लूं? नहीं, probably that's not a good idea. मतलब मेरे को अपने स्कूल लेवल पे क्रिकेट खेलनी है तो क्या मैं अपने मोहल्ले में एक लड़का जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जस्ट खेलता है मैं उसके ही शॉट कॉपी करूं? नहीं, अगर पॉसिबल हो तो आप जो भी पॉसिबल हो सकता है एक्सेस आपकी, तो बेस्ट वाले की कॉपी करो। कभी ये नहीं कि जस्ट अपने से ऊपर है कॉपी कर लिया। आप ये नहीं है कि आपको किसी भी चीज को सीखने की जरूरत हुई तो आप इंटरनेट वाले भैया लोगों की सारी बातें ही सुनने लगे। आप उस ए, उस फील्ड के एक्सपर्ट्स के पास जाते हो। आपको आपको सिनेमा बनानी है, आपका जिंदगी में एस्पिरेशन है कि मूवी बनाऊंगा मैं, तो चलो आप उसके बाद देखना चालू किया कि अच्छा वो यूट्यूब पे वो शॉर्ट मूवीज जिसकी सबसे सक्सेसफुल होगी उसको कॉपी करूंगा। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। एक बेंचमार्क आपको रखना पड़ेगा कि अगर मैं किसी को कॉपी करूंगा तो उसका बेंचमार्क थोड़ा हाई होना चाहिए, जितना पॉसिबल हो सके आपके लिए एक्सेस करना या समझना भी। कई बार हमें खुद ही नहीं पता होता कि जब हमें खुद पता ही नहीं होता कि क्या चीज हम किसी चीज में बेटर हैं तो हमें ये भी नहीं पता होता कि क्या चीज एक्चुअली बेटर है, क्या चीज नहीं है। तो वो चीज भी आपका लेवल जैसे जैसे धीरे धीरे बढ़ेगा, नेचुरल है आपके बेंचमार्क्स भी हाई होंगे। बट फिर भी कई बार अगर ये पता है आपको कि ये जिनका मैं कॉपी कर रहा हूं, जिनकी स्टाइल कॉपी कर रहा हूं, ये मतलब बहुत सॉलिड नहीं है, जस्ट मेरे से ऊपर हैं या थोड़े से ऊपर हैं, तो ऐसे की कॉपी नहीं करनी है। आपको कॉपी करनी है तो एक बहुत हायर बेंचमार्क लेवल पे कोई हो उसकी कॉपी करनी है। अगर आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में कॉपी करनी है तो एक ऐसे टीचर को, एक ऐसे स्टूडेंट को फॉलो मत करो जो जस्ट बेयरली प्रॉब्लम कर सकता हो, है ना। वो किसी ऐसे को कॉपी करो जिसके लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो, कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो प्रॉब्लम्स के साथ, कि हाँ ऐसा नहीं होता हो कि एक प्रॉब्लम करते वक्त ऐसे अप्रोच करते हैं, दूसरे प्रॉब्लम में दूसरी तरह से अप्रोच कर रहे हैं, और फिर पूछा तो क्यों, क्योंकि बेसिकली सॉल्यूशन पड़ा हुआ है उनका, तो तो उन्होंने ऐसे अप्रोच कर दिया, उनके पास अगर जवाब नहीं है तो फिर आपको केयरफुल होना पड़ेगा कि कॉपी आप हमेशा एक स्टैंडर्ड बेंचमार्क वाले इंसान की या उसकी टेक्निक का करो। अगर कोई मान लो इंसान एक फील्ड में बहुत अच्छा है तो जरूरी नहीं है दस में अच्छा हो, तो जिसमें अच्छा है आप उसकी वो चीज कॉपी करो, ठीक है, ये बात हो गई। और दूसरी चीज आपकी कैसे करें, ठीक है, किसकी करें ये समझ में आ गया कि ऐसे की करनी है जो बेसिकली जस्ट अबव एवरेज या आपसे थोड़ा बेटर नहीं हो, बहुत बेटर हो, ठीक है, जितना एटलीस्ट आप समझ पा रहे हो। दूसरा कि कॉपी कैसे करें या imitation कैसे किया जाए, तो अब इसमें एक है माइंडलेस imitation नहीं करना है आपको। ये नहीं करना है कि बिल्कुल सिंपलिस्टिक लेवल पे जो सीधा दिख रहा है उसी की कॉपी करना चालू कर दो। मतलब एक कॉपी का मतलब ये हो गया ना कि आपकी, आप ऐसी क्लास में बैठते हो फिजिक्स की जिसके टीचर बहुत रिप्यूटेड है, बहुत नाम वाले हैं, आप कॉपी क्या करते हो, आप कॉपी करते हो उनका बोर्ड वर्क, बोर्ड पे जो लिखते हैं वो उतार के ले आ जाते हो। ये कॉपी का कोई मीनिंग नहीं है, लिटरली कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। आप क्या कॉपी क्या करना चाहिए आपको कि वो क्वेश्चन बोलने के बाद वो फर्स्ट लाइन कहां से शुरुआत करते हैं, वो वेरिएबल लेने का उनका तरीका क्या है कि इस क्वेश्चन में मे बी आप वेरिएबल लेते तो तीन ले लेते, उन्होंने दो पहले ही एलिमिनेट कर दिए, और किस मेथड से किए। तो बहुत माइंडफुल होके समझदारी के साथ बहुत माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स में जाके कॉपी करनी होती है आपको, और उस प्रोसेस में आप एक्चुअली सीखते भी जाते हो। तो ये एग्जैक्टली ऐसा नहीं है कि माइंडलेस कॉपी की बात हम नहीं कर रहे, हम ऐसे कॉपी करने की बात कर रहे हैं जहां पे एक एक छोटी छोटी चीज पे भी आप खुद से क्वेश्चन भी करते हो, अच्छा ये किया तो सर ने किया तो क्यों किया, क्यों करते हैं। और कई बार अगर डाउट जेन्युइन हो तो आप पूछ सकते हो, तो पूछो भी कि ये क्यों हुआ ऐसा, नहीं तो आपको खुद ही आंसर मिलने लगेंगे अगर आप उस पर पॉन्डर करोगे, उस पर सोचोगे, थोड़ा दिन लगाओगे दिमाग, तो आपको ये बेटर आइडिया भी मिलते जाएगा कि कोई ये चीज कर रहा है तो क्यों कर रहा है, इससे फायदा क्या होगा। तो कॉपी बेस्ट को करना है, समराइज मैं करता हूं कि कॉपी करना बहुत बढ़िया टूल है, कॉपी बेस्ट को करना है, जो भी आपको पता हो बेस्ट उसको करना है, और कॉपी माइंडलेस तरीके से नहीं करना है। कॉपी करने में एक एक डिटेल के थ्रू आप जाओ कि ये क्यों, ये कैसे, और ये चीज आपको दो चीजों में हेल्प करेगी, एक तो उसको बहुत अच्छे तरीके से समझने में भी हेल्प करेगी और दूसरा उस चीज को याद रखने में, क्योंकि जितने ही डिटेल के साथ आप चीजों को करोगे उतना ही ज्यादा उसका रिटेंशन आपके दिमाग में बढ़ जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। और LEARNING HOW TO LEARN वाला एक कॉन्सेप्ट है जिसपे मैं कि कोई भी चीज सीखने का कैसे हम लोग सीखते हैं, क्या यूजफुल टिप्स हो सकती हैं, तो वो सारी चीज पे मैं एक वीडियो की सीरीज करना चाह रहा हूँ। ये पहली वीडियो मैंने एक्चुअली बहुत पहले की थी और तब से फिर मैंने कुछ किया नहीं, तो ये सेकंड वीडियो है इसके बाद, बट मैं कंसिस्टेंटली इस पे करता रहूंगा। तो आप लोग को अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो और क्या-क्या बोलते हैं। <laughs> चलो, थैंक यू।